राधे राधे, जय श्री कृष्णा। नमस्कार। पितृपक्ष में भूल कर न करें ये गलतियां, वरना भुगतने होंगे गंभीर परिणाम। हर वर्ष की बात इस वर्ष भी भाद्रपद पूर्णिमा तिथि से लेकर अमावस्या तिथि तक पितृपक्ष होता है। इस दौरान पितरों का तर्पण एवं पिंडदान किया जाता है। पितृपक्ष का समापन सर्वपितृ अमावस्या को होता है। इस वर्ष 17 सितंबर से पितृपक्ष की शुरुआत हो रही है। पितृपक्ष में रोजाना पितरों का तर्पण एवं पिंडदान किया जाता है। गरुड़ पुराण में निहित है कि पितृपक्ष के दौरान पितरों का तर्पण और पिंडदान करने से तीन पीढ़ी के पितरों को मोक्ष की प्राप्ति होती है। पितृपक्ष के दौरान मांगलिक समेत कई कार्यों को करने की मनाही होती है। अनदेखी करने से पितृ नाराज हो जाते हैं। इससे व्यक्ति विशेष के जीवन पर बुरा प्रभाव पड़ता है। व्यक्ति को जीवन में ढेर सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। अत पितृपक्ष के दौरान भूलकर भी ये गलतियां न करें। आइए जानते हैं कि पितृपक्ष में क्या करें और क्या न करें। पितृपक्ष में भूलकर भी न करें यह काम। गरुड़ पुराण में वर्णित है कि पितृपक्ष के दौरान तामसिक भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए। साथ ही शराब का भी सेवन न करें। आसान शब्दों में कहें तो पितृपक्ष के दौरान मांसमदिरा का सेवन भूलकर न करें। अनदेखी करने से पितरों की कुदृष्टि व्यक्ति पर पड़ती है। पितृपक्ष के दौरान साग, सत्तू, चने की दाल, चना, बेसन आदि चीजों का सेवन न करें। साग और सत्तू का सेवन भूलकर न करें। इसके अलावा मसूर की दाल, कुल्थी की दाल, गाजर, मूली आदि चीजों से भी परहेज करें। घर के बड़े वृद्ध का अपमान न करें। परिवार में किसी का दिल न दुखाएं और न ही उनके मान सम्मान को ठेस पहुंचाएं। इसके साथ ही पशु पक्षी और जीव जंतु को भी न सताएं। पितृपक्ष के दौरान खरीदारी न करें और न ही नए रंग के वस्त्र धारण करें। इस पक्ष के दौरान भूलकर शुभ कार्य की शुरुआत न करें। ऐसा करने से व्यक्ति को पितृ दोष लगता है। पितृपक्ष के दौरान कुछ ऐसा ना करे जिससे पितृ नाराज हो। ज्योतिषाचार्य बताते हैं कि पितृपक्ष के दौरान देवी देवता और पितृ की भी पूजा आराधना की जाती है, इसलिए कुछ ऐसे कार्य हैं जिनकी मनाही होती है, जैसे नए घर का निर्माण कार्य शुरू करना। पितृपक्ष के दौरान भूलकर भी नए घर का निर्माण कार्य शुरू नहीं करना चाहिए। इससे पितृ नाराज होते हैं और घर पर नकारात्मक असर पड़ सकता है।
मांगलिक कार्य करना। Pitru Paksha के दौरान मांगलिक कार्य जैसे मुंडन, सगाई, जनेऊ, गृह प्रवेश इत्यादि कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ इस समय नए वाहन, आभूषण ये सब खरीदने से बचे, पितृ दुखी होते हैं। मांस मदिरा का ना करे सेवन। ज्योतिषाचार्य बताते हैं कि पितृपक्ष के दौरान भूलकर भी तामसिक भोजन और मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। इससे पितृ नाराज हो सकते हैं और आपके वंश पर भी इसका नकारात्मक असर पड़ सकता है। इन खानों को हाथ ना लगाए। कुछ खाने की चीज ऐसी है जो पितृपक्ष के दौरान भूलकर भी हाथ नहीं लगना चाहिए, जैसे चना, काला नमक, खीरा, सरसों का साग, कद्दू इत्यादि। रात्रि में ना करे श्राद्ध। पितृपक्ष में दोपहर बाद और सूर्य की रोशनी रहते हुई पितृतर्पण, श्राद्ध इत्यादि करना चाहिए। डॉट रात्रि के समय भूलकर भी तर्पण श्राद्ध ना करे, अशुभ प्रभाव पड़ता है और श्राद्ध तर्पण निष्फल हो जाता है। पितृपक्ष में न करें जूते, चप्पल और कपड़ों का दान। पितृपक्ष में अधिकांश लोग कपड़ों का दान करते हैं। आप कपड़ों का दान तो कर सकते हैं, लेकिन इस बात का ख्याल रखें कि कपड़े पुराने नहीं होने चाहिए। नए कपड़ों का दान ही करना चाहिए। साथ ही कपड़े ऐसे खरीदे जिनका इस्तेमाल कोई व्यक्ति आसानी से कर सके। जबकि जूते चप्पलों का दान तो आपको भूल कर भी नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आपका राहु प्रभावित हो सकता है और आपको राहु दोष लग सकता है। पितृपक्ष में दान न करें ऐसे बर्तन। पितृपक्ष में लोहे के बर्तनों का दान भूल कर भी नहीं करना चाहिए। दरअसल पितृपक्ष में स्टील या चांदी के बर्तनों का दान करना उत्तम माना जाता है। आप पितृपक्ष में इन चीजों का दान कर सकते हैं। जबकि लोहे के बर्तन दान करने से आपको पितरों की नाराजगी झेलनी पड़ सकती है, यानी आपको पितृ दोष लग सकता है। पितृपक्ष में भूलकर भी न करें झाड़ू का दान। मान्यताओं के अनुसार व्यक्ति को पितृपक्ष में झाड़ू का दान करने से बचना चाहिए। दरअसल पितृपक्ष में झाड़ू दान करने से आपको आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही पितृपक्ष में अपने घर के इस्तेमाल के लिए भी नई झाड़ू नहीं खरीदनी चाहिए। पितृपक्ष में तेल का दान करने से बचें। पितृपक्ष में भूलकर भी तेल का दान नहीं करना चाहिए। दरअसल ऐसा करने से आपके पितृ आपसे नाराज हो सकते हैं।
इस बात का विशेष ख्याल रखें कि सरसों के तेल का दान भूलकर भी नहीं करना चाहिए। Pitru Paksha में क्या करें? पितृपक्ष के दौरान रोजाना स्नान ध्यान के बाद दक्षिण दिशा में मुख कर पितरों को जल का अर्घ्य दें। इसके बाद पितरों को भोजन दें। पितृपक्ष के दौरान पितृ चालीसा का पाठ करें और पितृ मंत्रों का जप करें। पितृपक्ष के दौरान रोजाना संध्याकाल में छत पर दक्षिण दिशा में मुख करके सरसों के तेल का दीपक जलाएं। पितृपक्ष के दौरान ब्रह्मचर्य के नियमों का पालन करें। साथ ही जरूरतमंदों की सेवा करें। पितृपक्ष के दौरान रोजाना अपनी आर्थिक स्थिति के अनुसार अन्न, जल और धन का दान करें। पितृपक्ष में रोजाना पशु पक्षी को चारा दें। आप अपने छत पर भी पक्षियों को दाना दें। पितृपक्ष में इन चीजों का दान करना बेहद शुभ। पितृपक्ष में अन्न का दान करना विशेष फलदायी होता है। गेहूं चावल का दान आप चाहें तो कर सकते हैं। इनके अभाव में कोई दूसरा अनाज भी आप दान में दे सकते हैं। इस दान को करते समय संकल्प जरूर लें। संकल्प सहित दान करने का विशेष महत्व है। पितृपक्ष में दो वस्त्रों का दान तो जरूर करना चाहिए। बस ख्याल रखें कि वस्त्र बिल्कुल नए हों। इसके अलावा आप चाहें तो सोने का भी दान कर सकते हैं। सवर्ण दान को सबसे उत्तम दान की श्रेणी में रखा गया है। अपने सामर्थ्य के अनुसार आप सोना दान कर सकते हैं। यदि कोई व्यक्ति आर्थिक रूप से संपन्न है तो उसे किसी जरूरतमंद व्यक्ति को भूमि या संपत्ति का दान करना चाहिए। इस दान को करने से आपको कई गुना अधिक फल मिलता है। आपको ही नहीं बल्कि आने वाली पीढ़ियों को भी इस पुण्य का फल प्राप्त होता है। गाय का शुद्ध देसी घी का दान करना भी उत्तम माना जाता है। गाय के घी को एक पात्र में रखकर दान करना शुभ और मंगलकारी माना जाता है। इस दान को करने से घर में सुख संपत्ति और समृद्धि का वास होता है। इसलिए पितृपक्ष में इन सब में से आप किसी भी वस्तु का दान कर सकते हैं। इसका फल आपकी कई पीढ़ियों तक मिलेगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। ऐसे ही अन्य वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें।